Hello everyone, welcome back to another recipe video तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी 8 life changing salad recipes मैंसे देखा जाए तो ये भी एक तरह की बीमारी ही होती है लग जाए तो 90% chances हैं कि आप सुष्थ ही रहेंगे ये बीमारी है healthy खाने की हर वक्त कुछ नया और healthy खाने की इच्छा कभी खतम ही नहीं होती और कई variations आप इनमें ट्राइ कर सकते हैं बिना बोल हुए इस खाने को enjoy कर सकते हैं अब एक week आप इन सभी recipes को ट्राइ किजिएगा डिनर में इन salads को बनाईएगा और खाईएगा और एक week के बाद अपना weight check कर लेना I'm damn sure आपको difference जरूर नजर आएगा इन salads को अगर आप main meal के साथ खा रहे हैं तो एक या दो serving spoon ले सकते हैं लेकिन अगर main meal की जगा आप इसे ले रहे हैं तो आप bowl भर ले सकते हैं पिछले दो महीने से इस वीडियो की request थी तो चलिए बिना देर किये शुरू करते हैं देखते हैं पहली recipe क्या है तो चलिए बिल्कुल basic से शुरू करते हैं सबसे पहले बनाते हैं carrot cucumber salad तो carrot cucumber को आपने इस तरह से thin slices में काट लेना है अगर आपके पास इस तरह को कोई manual chopper है तो उसका use कर लीजिए नहीं तो आप chopping board का इस्तिमाल भी कर सकते हैं अच्छा गाजर का इस्तिमाल में सिरफ इसी salad recipe के लिए कर रही हूँ को कि आज का summers है तो गाजर मिलना थोड़ा मुश्किल होता है बाकी winters में आप चाहें तो हर salad recipe में गाजर का use कर सकते हैं salad में basically खीरा, प्यास, टमाटर, गाजर, पता गोभी या शिम्ला मिल्च इन चीजों का ही इस्तिमाल किया जाता है बाकी रह गई बात dressing की अगर हम बात करें बल्कुल simple dressing की तो lemon के साथ rock salt साथ में black pepper powder बस अगर आप इतना ही डाल दें तो भी आप salad enjoy कर सकते हैं लेकिन salad को अगर आप अलग-अलग dressing के साथ बनाते हैं और खाते हैं तो आप जादा salad खा पाते हैं तो एक बटल में खीरे और गाजर के साथ मैंने प्यास, कटा हुआ लसन और साथ में कटी हुई हरी मिच डाली है dressing के लिए मैंने apple cider vinegar लिया दो टेबल स्पून, एक टेबल स्पून मैंने डाला है इसमें soya sauce साथ में इसमें डालेंगे हम olive oil एक टेबल स्पून, एक टी स्पून मैंने इसमें white till डाले हैं और साथ में एक टी स्पून rock salt shake कीजिए और pour कर दीजिए salad पे तो आपका salad तेयार है, हरे दनी एक साथ गार्निश कर सकते हैं चलिए अब बनाते हैं egg salad अच्छा जो लोग अब egg नहीं खाते हैं वो पनीर का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर tofu का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इसके जो vegetable हम ले रहे हैं वो है सिरफ प्याज, टमाटर और साथ में शिम्ला मिट्ज boil एंडो में बस आप इतना भी सपुछ mix कर दें और सिरफ उसमें green chutney और lemon डाल दें तो उतने में भी आपका salad ready हो जाता है लेकिन चलिए इस salad को थोड़ा सा और tasty बनाते हैं थोड़ा से creamy बनाते हैं कोशिश कीजिए कि जिन salads में सिरफ सबजियां हैं उन्हें आप main meal के साथ इस्तेमाल केजिए और gin salads में कुछ variations डाली गई हैं मतलब कुछ flavors एड़ किये गए हैं जैसे कि अंडा है, चना है, सोया बीन है, राजमा है उन्हें आप main meal की जगा पे लीजिए मैंने यहाँ पे तीन boil अंडे लिए हैं, अगर आप सिरफ अपने लिए बना रहे हैं और main meal के लिए बना रहे हैं तो आप दो boil लेग लीजिए एक प्याज, एक टमाड़, एक मीडियम साइज शिमला में चाप के लिए काफी है अब एक grinder jar में दो चमच में दहीं डाला है, दो चमच green chutney, थोड़ा सा black pepper powder और साथ में काला नमक तो बस अब इसे blend कीजिए, pour कीजिए, mix कीजिए और enjoy कीजिए चलिए बनाएंगे किनुवा सेलेड, कुछ लोग मुझे पूछ रहे थे किनुवा क्या होता है तो ये South America का एक grain है, इंडिया में थोड़ा सा महेंगा मिलता है देखने में ये हमारे millets के जैसा देखता है, और millets के जैसे ही इसे भी super food कहा जाता है पानी का ratio गर सही रखें तो ये बहुत खिला-खिला बनता है, तो जो मैंने experience किया है वो ये है कि अगर आपने एक cup किनुवा लिया है, तो one and one third cup इसमें पानी जाएगा simply से wash करके पानी डालके गुप करने के लिए रख दीजिए, पानी dry हो जाए, उसके बाद 10 minute लिट लगाके और पकने दीजिए, बिल्कुल soft हो जाएगा तब तक दूसरी preparation कर लेते हैं, तो एक cup मैंने white चना लिया है, boil किया हुआ तो चना, राजमा, सोयबीन वगरा ये सब boil करके मैं freeze कर लेती हूँ, salad वगरा अपनाने में असानी रहती है, जादा सोचना नहीं बढ़ता थोड़ा सो olive oil और नमक डालके इसे roast कर लीजिए, आप चाहें तो इसे oven में या air fryer में भी roast कर सकते हैं रोस्ट करने से ये थोड़े से crispy हो जाएंगे और टेस्ट और भी बढ़िया आएगा, तो देखे किनुवा कितना खिला खिला कितना बढ़िया बना है, बस आप भी पानी का ratio याद रखेगा, आप देख सकते हैं बल्कुल soft है, कच्चा होता तो इस तरह से फिर mash नहीं होता तो बस बोल में एक कप चने के साथ दो सर्विंग स्पून किनुवा डाला है, साथ में खीरा, पयाज और टमाटर डाल दिये हैं, चौप किये हुए, ओलिव्स डाले हैं थोड़े से, साथ में पुदीना और साथ में हरा धनिया काटके डाल देंगे, उसके बाद हम इसके ल आजकल मैंगोज आ गए हैं मार्गेट में, तो चलिए बनाते हैं मैंगोज सैलड और इसकी ड्रेसिंग हम बहुत क्रीमी बनाएंगे, जिसके लिए 1 फोर्थ कप काजू मैंने घरम पानी में सोक करके रख लिये हैं, और अलग से एक बोल में हम डालेंगे 1 कप आम, 1 कप टम इसमें कॉंस, कुछ कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दीजिए, और अब रेडी कीजिए इसके लिए बहुती क्रीमी सी ड्रेसिंग, इसके लिए ग्राइंडर जार में थोड़ा सा धनिया, पुदीना, साथ में इसमें डालेंगे हम काजू, ओलिव ओयल, रॉक सॉल्ट, ब्ल मेरी फेवरेट ड्रेसिंग के साथ, मैं घर में अल्मोस्ट इसी ड्रेसिंग का यूज करती हूँ, चोट चोटे पीसीज में काट लीजिए, खीरा, टमाटर और प्यास को गानिश कर दीजिए हरे धनिये के साथ, और ड्रेसिंग के लिए हम यूज करेंगे, एपल साइडर के विनिगर, ओलिव ओयल, मस्टर सौश में कर रिसी डालीए है, यसमें ब्लाइक पेपर पौदर, रॉक सॉल्ट और साथ में थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट, बस इतना है इतना है, शेक करना है और पूर करना है, मिक्स करना है और इन्जय करना है, चलिए बनाते हैं राज मा यानि की kidney bean seller, जिसके लिए हमने लाल वाले राजमा लिए हैं, तो एक कप लाल राजमा लिए हैं, बॉयल किये हुए एक कप हरी شिमला मिर्च, एक कप लाल शिमला मिर्च, सात्में एक कप कौण्स डाले हैं एक कप टमाटर, एक कप प्याज, 1 फोर्थ कप अलपीनोज, और साथ में इसमें डालेंगे हम ग्रेट किया हुआ पनीर 1 कप ट्रेसिंग के लिए एक मीम्बू का जूस एक चमच ओलिव ओल, एक चमच हनी डालेंगे इसमें और साथ में डालेंगे जीरा पौडर, ब्लैक सॉल्ट और साथ में डालेंगे इसमें ब्लैक पेपर पौडर शेक कर दीजिए, पोर कर दीजिए मिक्स कर दीजिए और इंजोई कीजिए डिनर में अगर आप ये सैलड खाते हैं तो आपको खाना खाने की क्रेविंग नहीं होगी प्लस भूग भी नहीं लगेगी क्योंकि ये काफी फिलिंग सेलड होते हैं तो चलिए बनाते हैं फटा फट से कैपेज और पनीर सैलड जिसके लिए पता गोबी को हमने पीलर की हल्प से पील करना है अलब इस तरह से अगर हम करते हैं बहुत बारीक बारीक रेशे पता गोबी के हमारे पास आ जाते हैं जिसे खाना काफी इजी होता है पता गोबी को लेकर काफी चीज़ें बोली जाती है इसमें स्पेशल तरह का एक किड़ा होता है जो हामफूल होता है तो ऐसा नहीं होता है किसी एक चीज को बहुत बुरा नहीं बना देना चाहिए अच्छे से उसे गरम बानी से वाश कर लीजिए और उसे यूज कीजिए ये एक लीफी वेजिटेबल है बिल्कुल इसे खाना छोड नहीं देना चाहिए मैं तो पत्ता गो भी बहुत खाती हूं पनीर का इस्तेमाल इस सेलेट के लिए आप कच्चा भी कर सकते हैं तवे पे रोस्ट कर सकते हैं एरफ फायर में या अवन में भी से रोस्ट कर सकते हैं रोस्ट करने से क्या होता कि थोड़ा सा फ्लेवर छीन हो जाता है और salad देखने में भी काफी अच्छा लगता है इसके लिए भी हम एक creamy सी dressing बनाएंगे जिसके लिए काजू का इस्तिमाल होगा तो वही 1 फोर्थ कप मैंने काजू लिए है दो चम्मच मैंने इसमें दही डाला है रॉक सॉल डाला है, चिली फ्लेक्स डाले है और एक चम्मच के करीब इसमें डाला है olive oil, blend कर दीजिए और बस पोर करना है, mix करना है और enjoy करना है तो चलिए बनाते हैं आज की last salad recipe विच इस barbecue salad सोया भीन ली है, मैंने 1 cup, खीरा, प्याज और टमाटर 1 के कप हरा धनिया और साथ में पुदीना डाला है काटके कुछ मुंगफली के दाने डाल दिए dressing के लिए हम इसमें डालेंगे barbecue sauce यह fat free sauce easily market में available है इसके साथ है इसमें डालेंगे एक lemon juice, apple cider vinegar, olive oil, एक चमच honey, rock salt और black pepper powder अब इसके बाद क्या अगर ना है वो आपको पता है पता है तो comment section में लिख दीजेगा तो इन sellers को मैंने life changing sellers का नाम क्यों दिया क्योंकि वाक्य में अगर आप इनको daily basis पे खाते हैं तो आपकी health change हो जाएगी और health change हो जाती है तो life change हो जाती है तो बनाएए, खाएए और मस रहिए और मेरा इंतजार जरूर कीजेगा मिलूंगी नेक्स वीडियो में Till then bye bye, take care and stay healthy